हेलो मित्रों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल GG classes में। इस वीडियो में बात करेंगे मध्य प्रदेश वन विभाग भर्ती के बारे में। मध्य प्रदेश में वनपाल व फॉरेस्ट गार्ड के लिए वैकेंसी निकली है तथा कितने पद है तथा योग्यता तथा उम्र क्या रखी गई है ये भी इस वीडियो में देखेंगे तथा इसमें कौन कौन अप्लाई कर सकता है ये भी इस वीडियो में देखेंगे। ऑल इंडिया कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकता है, सारी जानकारी इस वीडियो में देखेंगे। 2021 की बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट वैकेंसी निकली है, बहुत अच्छी वैकेंसी है तथा कितने पदों पर है ये भी इस वीडियो में देखेंगे। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये नोटिफिकेशन जारी हुआ मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से। रेजिडेंसी क्षेत्र इंदौर, राज्य वन सेवा परीक्षा 2020। ये देख लीजिए, 11 तारीख का नोटिफिकेशन है। ये ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि है 10 फरवरी 2021 और स्टार्टिंग डेट है 11 जनवरी 2021। आगे वीडियो में आगे बढ़ते हैं। राज्य वन यानी परीक्षा तिथि क्या कब है? परीक्षा है 4 अप्रैल 2021। महत्वपूर्ण नोटिस को देख लेते हैं। इसमें इसमें पद की बात करें तो कितने पदों पर निकली है वैकेंसी फॉरेस्ट गार्ड में। वन क्षेत्रपाल की भर्ती निकली है 105 पदों पर तथा सहायक वन संरक्षण की निकली है 6 पदों पर। इसमें जनरल की बात करें तो 3 है, अनुसूचित जाति की बात करें तो 1 पद है, अनुसूचित जनजाति का 1 पद है और ईडब्ल्यूएस का कोई पद नहीं है। वनपाल में बात करें तो ईडब्ल्यूएस के 10 पद है, अनुसूचित जाति के 6 पद है, अनुसूचित जनजाति के 6 और इसके 11 पद है, जनरल के 47 पद है। नेक्स्ट बात करते हैं, बहुत अच्छे पद निकले हुए हैं, अच्छे खासे फिर भी सही है। पद का नाम सहायक वन संरक्षण, मध्य प्रदेश शासन वन विभाग। श्रेणी की बात करें तो राजपति दवित क्षेत्र है। पद स्थिति की बात करें तो स्थायी पद है तथा सैलरी की बात करें तो सैलरी कितने मिलेगी इसमें छप्पन हज़ार सौ से लेकर एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ सैलरी मिलेगी सातवें वेतनमान के अनुसार। अर्हता की बात करें शैक्षणिक योग्यता क्या रखी गई है वन पाल के लिए, वन संरक्षण के फॉरेस्ट गार्ड के लिए क्या रखी गई है तो फॉरेस्ट गार्ड के लिए रखी गई है। इसमें अभ्यर्थी किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय, हम वीडियो में पूरी जानकारी लेंगे, सो वीडियो तक वीडियो को अंत तक ध्यान से जरूर देखना जिससे आपके सारे डाउट क्लियर हो सके। हम पूरे नोटिफिकेशन को ध्यान से पढ़ेंगे, सो आपको ध्यान से देखना है।
इंजीनियर में स्नातक होना चाहिए। विज्ञान में या इंजीनियरिंग में बीएससी या बीटेक होना चाहिए। प्राकृतिक विभाग, भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र, वनस्पति शास्त्र शास्त्र, गणित, सांख्यिकी, भूविज्ञान, कृषि, पर्यावरण विज्ञान, वानिकी, उद्यानिक, पशु चिकित्सा विभाग, veterinary veterinary, computer application engineering, कृषि, रसायन, सिविल, कंप्यूटर, इसमें आपके पास बीटेक हो चाहे बीएससी होनी चाहिए। और आपको कुल मिलाकर बात यह है कि बीएससी होना चाहिए या परंतु विशुद्ध गणित या सांख्यिकी के साथ स्नातक दशा में उसने हायर सेकेंडरी मैट्रिकुलेशन या समतुल्य परीक्षा निम्नलिखित विषयों में की होनी चाहिए। जीव विज्ञान, भौतिक विज्ञान तथा रसायन विज्ञान ट्वेल्थ में सब्जेक्ट होना चाहिए। प्रशिक्षण की बात करें तो दो वर्ष की अवधि के लिए प्रशिक्षण दिया जाएगा, देहरादून में होगा तथा भारतवर्ष के किसी भी अन्य प्रशिक्षण वन विद्यालय से प्रशिक्षण प्राप्त करना होगा और दो वर्ष का प्रशिक्षण विभाग में प्राप्त करना होगा और नियम अनुसार विभागीय परीक्षा उत्तीर्ण करनी होगी। नेक्स्ट बात करते हैं शारीरिक मापदंड की। पहले हम फॉरेस्ट गार्ड के बारे में सारी जानकारी देखेंगे, उसके बाद में नेक्स्ट वैकेंसी के ऊपर चलेंगे। बिंदु तीन में उल्लेखित शारीरिक मापदंड तथा शारीरिक क्षमता प्रशिक्षण के प्रावधान का पूर्ण करना होगा। कर्तव्य है वानिकी संबंधित समस्त कार्य। अब नेक्स्ट वैकेंसी के ऊपर चलते हैं। वन क्षेत्रपाल की वैकेंसी निकली हुई है। विभाग का नाम है मध्य प्रदेश शासन वन विभाग। श्रेणी की बात करें तो राजकीय द्वितीय श्रेणी है। पद स्थिति की बात करें तो स्थायी पद स्थिति है, यानी कि परमानेंट जॉब है। वेतनमान की बात करें तो स्थायी है, इसमें आपको मिलेंगे छत्तीस हज़ार दो सौ से लेकर एक लाख चौदह हज़ार आठ सौ तथा राज्य शासन द्वारा समय समय पर प्रसारित आदेशों के अनुसार महंगाई भत्ता एवं अन्य भत्ते भी दिए जाएंगे। शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो आपके पास में भौतिक, रासायनिक, प्राणी शास्त्र, वनस्पति शास्त्र, भूगर्भ गणित, सांख्यिकी, वनिकी, कृषि, उद्यानिकी, यांत्रिकी, civil, mechanical, electrical, chemical, computer, यानी कि कुल मिलाकर आपके पास में स्नातक की डिग्री होना चाहिए इन सब्जेक्टों के अंदर। नेक्स्ट बात करें प्रशिक्षण की।
प्रशिक्षण की बात करें तो 18 माह की प्रशिक्षण की अवधि होगी, यानी दो वर्ष हो गए। प्रशिक्षण भारतवर्ष के किसी भी वन क्षेत्रपाल महाविद्यालय में प्राप्त करना होगा। शारीरिक बिंदु की बात करें तो बिंदु तीन में उल्लेखित शारीरिक मापदंड तथा शारीरिक क्षमता प्रशिक्षण के प्रावधानों को पूर्ण करना होगा। ये हम देखते हैं क्या क्या है शारीरिक मापदंड। कर्तव्य की बात करें तो कर्तव्य वनों का प्रबंधन और विकास एवं सुरक्षा उनका कर्तव्य है। नेक्स्ट बात करते हैं शारीरिक मापदंड की, तो ये शारीरिक मापदंड होना जरूरी है। ऊंचाई की बात करें तो जनरल कैटेगरी अनुसूचित जाति तथा अन्य पिछड़ा वर्ग के पुरुषों की हाइट होनी चाहिए 163 सेंटीमीटर तथा महिलाओं की होनी चाहिए 150 सेंटीमीटर। बात करें ऊंचाई की अनुसूचित जनजाति में तो एक सौ बावन सेंटीमीटर और महिलाओं के 145 सेंटीमीटर। बात करें सीने की परिधि की तो 79 सेंटीमीटर और महिलाओं की रखी गई है 74 सेंटीमीटर। पाँच सेंटीमीटर का फुलाव होना चाहिए और पूर्ण विस्तारित पाँच सेंटीमीटर फुलाने के बाद में 84 हो जाना चाहिए और महिलाओं का 79 हो जाना चाहिए। शारीरिक क्षमता प्रशिक्षण चार घंटे पैदल चलना है, 25 किलोमीटर की दूरी चार घंटे में पूरी करनी है तथा वनपाल के लिए तो रखी गई 16 किलोमीटर की और फॉरेस्ट गार्ड के लिए रखी गई है 14 किलोमीटर की महिलाओं के लिए। बात करें चिकित्सा मंडल द्वारा उम्मीदवारों की ऊंचाई एवं सीने के मा, मापदंड लिए जावेंगे तथा उम्मीदवारों की श्रवण शक्ति, दृष्टि एवं वन विभाग बाह्य सेवा आउटडोर वर्क हेतु न्यूनतम शारीरिक मापदंड का प्रशिक्षण किया जाएगा। शारीरिक क्षमता प्रशिक्षण राज्य शासन द्वारा किया जाएगा। आपको पूरे डाउट इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे, अब आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए वीडियो को अंत तक ध्यान से जरूर देखिए। यदि आपने अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप वीडियो में अंत तक बने रहिए, आपको सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। ये पूरा नोटिफिकेशन है, इसका हमें संपूर्ण सारी जानकारी आपके सामने रख दी है। सूची जाति, अनुसूचित जनजाति तथा अन्य पिछड़ा वर्ग हेतु आरक्षित पद केवल मध्य प्रदेश के मूल निवासी अनुसूचित जनजाति तथा अन्य पिछड़ा वर्ग हेतु आरक्षित है। अन्य प्रदेशों के मूल निवासी ऐसे आवेदक जो अपने मूल निवास के राज्य में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा अन्य पिछड़ा वर्ग के रूप में मान्य आरक्षण हेतु पात्र नहीं है, उन्हें अनारक्षित पदों हेतु निर्धारित किया जाएगा। इसका मतलब आप समझ गए होंगे कि जो हम दूसरी जगह से आप फॉर्म भरेंगे, मान लेते हैं आप राजस्थान से हैं, यूपी से, कहीं से भी है, आप ऑल इंडिया कैंडिडेट कहीं से भी हो, यदि आप इस भर्ती में शामिल होना चाहते हैं, इसमें फॉर्म भरना चाहते हो तो आपको जनरल कैटेगरी में रखा जाएगा। मान लेते हैं आप ओबीसी में हो, चाहे अनुसूचित जनजाति कौन से भी कैटेगरी में हो, लेकिन आपको कौन सी कैटेगरी में गिना जाएगा, सिर्फ और सिर्फ जनरल कैटेगरी में। और जो मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं उनको ही अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी, एसटी, एससी में गिना जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं मध्य प्रदेश के बाहर, ये हुए बात। नेक्स्ट बात करते हैं एज क्वालिफिकेशन की। तो फॉरेस्ट गार्ड के लिए रखी गई 21 वर्ष की आयु, किंतु 40 वर्ष की पूर्ण नहीं की हो, तथा वनपाल के लिए रखी गई है 21 वर्ष की आयु पूर्ण कर ली हो, किंतु 33 वर्ष की आयु पूर्ण नहीं की हो। आयु संगण आयु की गणना एक एक दो हज़ार इक्कीस तक की जाएगी। नेक्स्ट बात करते हैं, ये आयु वर्ष में जिनको छूट दी गई है उनके बारे में दिए गए, इसको आपको ये नोटिफिकेशन को ध्यान से देख लेना, स्किप करके करके पढ़ लेना इनको। अब बात करते हैं परीक्षा में नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है, तो आपको बता दें कि इस परीक्षा में नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी और परीक्षा में भाग व भाग होंगे। परीक्षा ऑनलाइन पद्धति से ली जाएगी और मुख्य परीक्षा की परीक्षा योजना तथा पाठ्यक्रम इस विभाग के साथ ही होगा। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट।